So hello everyone, welcome to Adda 24/7, myself Gaurav Singh. So guys, there is a good news for engineers. उसके लिए एक गुड न्यूज है, क्या HPCL की वैकेंसी आ चुकी है। जी हाँ, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की जो वैकेंसी जो लंबे समय से इंतजार कर रहे थे हम, उसकी फाइनली आज वैकेंसी आ चुकी है। जी हाँ, तो हम चलते हैं इस वैकेंसी को डिटेल में डिस्कशन करते हैं। लेट्स सी, अगर हम बात करें कि HPCL की इस वैकेंसीज को देखेंगे तो गाइस इसका फॉर्म का रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट होगा, दिस इज व्हाट, अगर आप देखेंगे फॉर्म रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट हो चुका है आज से स्टार्ट है, दैट इज 18 ऑफ अगस्त से स्टार्ट है एंड लास्ट डेट ऑफ 18 ऑफ सितंबर है। जी हाँ, आज से स्टार्ट है और 18 ऑफ सितंबर तक चलेगा। जी हाँ, आगे अगर हम बात करें तो गाइस देखेंगे टोटल अगर आप मैकेनिकल में देखोगे नंबर ऑफ वैकेंसीज 57 है, इलेक्ट्रिकल में 16 है, इंस्ट्रूमेंटेशन में 36 है, सिविल में 18 है, केमिकल में 43 है and senior officer city distributions में आपका 10 है। तो ध्यान रखिएगा इनमें से अगर आप मैकेनिकल एज देख सकते हैं 25 इयर्स है सभी के अंदर, लेकिन आपका senior officer city gas distributions में जिसमें सारे ब्रांच है आपके, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, इंस्ट्रूमेंट सारे एलिजिबल हो, 4 ईयर का बीटेक डिग्री होना चाहिए आपके पास, वो सभी की यहाँ पर आपको मेंशन किया गया है। तो न, अच्छा नंबर ऑफ वैकेंसीज बोल सकते हैं यहाँ पर एक फाइनली आ चुका है। गाइस अगर हम आगे बात करें तो डिफरेंट अगर आप देखोगे सीनियर ऑफिसर एलएनजी बिजनेस में देखोगे तो इसमें अगेन सारे ब्रांच एलिजिबल है, उसमें 2 सीट्स है। और आगे आप देख सकते हो दैट इज केमिकल इंजीनियरिंग के लिए 1 है। तो दिस वाला आगे अगर आप देखोगे एमबीए और पीजीडीएम वालों के लिए वैकेंसीज है, मतलब एचआर में वैकेंसीज है। अगर हम आगे बात करें फायर एंड सेफ्टी के अंदर हम बात करें तो 6 नंबर ऑफ वैकेंसीज है और इसमें आपको फायर सेफ्टी का एडिशनल आपको सर्टिफिकेट चाहिए होगा, क्वालिटी, ये सब नंबर ऑफ वैकेंसीज आया। तो मेन थिंग इज दैट अगर आप देखोगे तो अपने कोर ब्रांच में दैट इज व्हाट मैकेनिकल में 57 है, अगेन इलेक्ट्रिकल, इन सब में अच्छे नंबर ऑफ वैकेंसीज देखा जा रहा है। तो अगर आप देखो आगे की अगर हम एनालिसिस देखें तो ये पे स्ट्रक्चर है, आप यहाँ पर देख सकते हो क्या क्या पोजीशंस है। खैर काम की बात करें मैकेनिकल में, अगर आपका मैकेनिकल में mechanical and mechanical and mechanical production engineering भी आपके एलिजिबल है ब्रांच में। इलेक्ट्रिकल में electrical and electrical and electronics भी एलिजिबल है। इंस्ट्रूमेंटेशन में इसी तरीके सिविल में ओनली सिविल एलिजिबल है। तो ध्यान रखिएगा अगर आपके अंदर यहाँ पर टोटल अगर हम डिस्कशंस करें यहाँ पर तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर नंबर ऑफ परसेंटेज पूछा गया है, क्या नंबर ऑफ परसेंटेज होगा, तो ध्यान दीजिएगा कि ऑल अदर पोजीशंस के लिए मिनिमम 60% अनरिजर्व के लिए है, 50% SC ST and PWD candidate के लिए रिलैक्सेशन है as per the government of India. अगर work experience in a senior retail के बारे में है, ठीक है, डिस्कशन अगर आप करोगे, आगे हम डिस्कस करते हैं कि सर क्या यहां पर आगे डिस्कस करोगे तो पूरी एडवर्टाइजमेंट आप पढ़ सकते हो, यहां पर एक बार गो थ्रू होके देन आप फॉर्म फिलअप स्टार्ट कर सकते हैं। गाइस अगर हम आगे बढ़ें तो यहां पर पूरी जॉब रेस्पॉन्सिबिलिटी भी लिखी होगी, अगर आप देखोगे टोटल जॉब रेस्पॉन्सिबिलिटी भी होगी यहां पे, ठीक है। तो मेन थिंग इज दैट इन सभी में रोल क्या होगा? अगर short listing, main thing is that short listing किस हिसाब से होगा, तो गाइस अगर आप देखो सिलेक्शन प्रोसीजर जो होगा, जो टेस्ट होंगे यहां पर एक online test CBT test conduct करेगा, जिसमें आपका जनरल एप्टीट्यूड एक सेक्शन होगा, जिसमें आपका इंग्लिश होगा, लैंग्वेज एंड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा, एंड इंटेलेक्चुअल जो आपका लॉजिकल रीजनिंग होगा, डेटा इंटरप्रिटेशंस। एंड दूसरा जो होगा आपके पास टेक्निकल होगा, चाहे आप मैकेनिकल डोमेन के हो, चाहे इलेक्ट्रिकल डोमेन के हो, चाहे आप इलेक्ट्रॉनिक्स के हो, चाहे आप सिविल डोमेन, उसके रिस्पेक्टिव डोमेन से वहां से क्वेश्चंस रहेंगे। अगर हम आगे बात करें तो ये आपका कोर्स का सिलेक्शन प्रोसीजर था। पे स्केल आप देख सकते हो, मतलब ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे पे स्केल 16 लाख से लेकर ये वेरी कर रहा है अगर आगे तक 46 लाख तक, डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस के लिए डिफरेंट डिफरेंट पे स्केल है। मिनिमम 16 मतलब 17 लाख है, मतलब अच्छा खासा पे स्केल भी देखा जा रहा है यहां पर, ठीक है। अगर हम बात करें आगे कि ये नंबर ऑफ वैकेंसीज में ध्यान देखिएगा क्या मेडिकल्स हैं, प्लेसमेंट हैं, आफ्टर दैट तो प्रोविजंस में आप यहां पर देख सकते हैं टोटल कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, आप यहां पर आप टोटल मेंशंस है, आप केयरफुली देख सकते हो। बट ध्यान रखिएगा गाइस, दिस वैकेंसीज मैकेनिकल में कितने पीडब्ल्यूडी एलिजिबिलिटी क्या है, इन सभी के बारे में डिटेल में डिस्कशन किया है। तो उम्मीद करेंगे आपको ये आ, पूरा सेशंस, आपको एनालिसिस अच्छा लगा हो तो आप सेशंस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा तो आज से फॉर्म फिलअप स्टार्ट है और 18 सितंबर तक जाएगा। एग्जाम डेट नोटिफाई नहीं हुआ है अभी तक, ठीक है ना। एग्जाम जो होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, जिसके अंदर technical as well as non technical होगा। सो गाइस फॉर्म फिल कर दीजिएगा और प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिएगा। So thank you, good bye and best luck.